अमीर और गरीब का कन्या पूजन। प्रिंस रूही, तुम दोनों नाश्ता क्यों नहीं कर रहे हो?
मम्मी, हमने आंटी से सैंडविच और पास्ता बनाने के लिए कहा था, लेकिन उन्होंने ये आलू का पराठा बना दिया।
लगता है आज इसकी अकल ठिकाने लगानी ही पड़ेगी। मधु मधु, कहाँ मर गई? इधर आ। जी मालकिन। मालकिन की बच्ची, जब तुझे मेरे बच्चों ने सैंडविच और पास्ता बनाने के लिए कहा था तो तूने ये आलू का पराठा कैसे बनाया? मालकिन, रूही प्रिंस बाबा कुछ दिनों से बाहर का खाना खा रहे हैं, इसलिए मैंने उनके लिए ये आलू के पराठे बना दिए थे। मेरे बच्चे बाहर का खाना खाए या घर का, ये मेरी प्रॉब्लम है, तेरी नहीं, समझी? आज के बाद मेरे बच्चे जो भी तुझे बोलेंगे वही तू बनाएगी। अगर तूने आइंदा ऐसी गलती की तो धक्के मारकर तुझे घर से निकाल दूँगी। अब खड़े खड़े मेरी शक्ल के देख रही है। जा और मेरे बच्चों ने जो बोला था वो बना और ये आलू के पराठे बाहर किसी कुत्ते को डाल दे।
सपना की बात सुन बेचारी मधु आलू के पराठे उठाती है और किचन में ले जाकर प्रिंस और रूही के लिए सैंडविच पास्ता बनाने लगती है। मधु उन आलू के पराठों को कुत्ते को डालने की बजाय सबकी नज़रों से छुपते छुपाते अपने बच्चों के लिए ले आती है।
माँ, ये आलू के पराठे तो सच में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। आप इतने अच्छे आलू के पराठे बनाती हो, हमें पता ही नहीं था। आप हमारे लिए भी ऐसे रोज आलू के पराठे बनाया करो ना।
माँ के पास अगर पैसे होते तो वो हमें रोज ऐसे ही नाश्ता बनाकर खिलाती, लेकिन तुम जानते हो ना कि माँ किस तरह से घर को चला रही है, वरना रोज हमें सादी खिचड़ी खाकर नहीं सोना पड़ता।
अपनी सात साल की बेटी के मुँह से ऐसी बातें सुन मधु की आँखों में आँसू आ जाते हैं, जिसे देख।
माँ, तुम रो मत, दुर्गा माँ एक दिन सब कुछ ठीक कर देंगी। आप ही तो कहती हो कि दुर्गा माँ अपने भक्तों के साथ जो करती है उनके भले के लिए करती है। इस गरीबी ने मेरी छोटी सी बच्ची को कितना समझदार बना दिया है।
माँ, मैं भी दीदी की तरह समझदार हूँ, इसलिए आज मैंने आपके आने से पहले ही खिचड़ी बना दी थी। चलो अब हम सब मिलकर दुर्गा माता को भोग लगाते हैं।
मधु कटोरी में सादी खिचड़ी डालती है और अपने घर में रखी छोटी सी दुर्गा माता की मूर्ति के सामने खिचड़ी रख उन्हें भोग लगाती है और अब सभी दुर्गा माता के सामने हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं।
हे माँ दुर्गा, तू अपने भक्तों के दुख लेकर उन्हें सुख देती है। आज तक मेरे जीवन में जो भी कुछ हुआ, मैंने कभी आपसे उसकी शिकायत नहीं की और न ही कभी आपसे कुछ मांगा, लेकिन आज मांग रही हूँ, मेरे दोनों बच्चों की ज़िंदगी संवार दो।
दो साल पहले गाँव आई सुनामी में मधु के पति राजेश की मृत्यु हो गई थी। इस सुनामी में बड़ी मुश्किलों से मधु ने अपने दोनों बच्चों और दुर्गा माँ की मूर्ति को बचाकर शहर आ गई थी और एक नौकरानी का काम करके अपने दोनों बच्चों को पाल रही थी। जीवन में इतने मुश्किल भरे पड़ाव आने के बाद भी मधु और उसके दोनों बच्चों का विश्वास हमेशा दुर्गा माता पर बना हुआ था।
माँ, आज मेरे स्कूल में मुझे बुक्स के लिए डांटा था। मुझे नई बुक्स कब दिलवाओगी माँ?
आयुष बेटा, मैंने तुम्हारी किताबों के लिए पैसे जोड़े हैं। जैसे ही इस महीने की तनख्वाह आएगी, थोड़े और पैसे डालकर मैं तुम्हारी किताबें ले आऊँगी। माँ, वो देखो, दुर्गा माता की कितनी बड़ी मूर्ति है और कितनी सुंदर भी है। काश हम लोग भी नवरात्रि में इतनी ही बड़ी मूर्ति ला सकते। बेटा, दुर्गा माता की मूर्ति छोटी हो या बड़ी हो, उसके अंदर दुर्गा माता और भक्ति हम सबके दिल में होनी चाहिए, ना कि दिखावे में। अब जिसके पास पैसा है वो तो ये सब ले सकते हैं, लेकिन जिनके पास नहीं है वो माता की तस्वीर या उनकी छोटी मूर्ति से ही उनकी पूजा कर सकते हैं।
नवरात्रि आने की खुशी में मधु अपनी छोटी सी दुर्गा माता की मूर्ति को लाल चुनरी से सजाकर उनके सिंहासन को पेड़ों से तोड़े गए फूलों से सजाती है और अपने दोनों बच्चों के साथ दुर्गा माता की आरती कर सच्चे दिल और भक्ति से नवरात्रि के व्रत रखती है।
ये कैसी दाल बना रही है तू? ना प्याज का तड़का ना लहसुन का तड़का। मालकिन, आपको याद नहीं, आज से नवरात्रि शुरू है और नवरात्रि के दिनों में प्याज लहसुन का सेवन नहीं करते हैं। मुझे तो ना ही व्रत पसंद है और ना ही नवरात्रि, लेकिन अपनी सास की वजह से मुझे ये व्रत रखने पड़ते हैं। गांव में रहकर भी इसने हुक्म चलाना नहीं छोड़ा। हम लोग नवरात्रि के दिनों में भी प्याज लहसुन खाते हैं, समझी? तो हमारे घर में प्याज लहसुन डालना भूलना मत। हम कोई व्रत के लिए अपना टेस्ट खराब नहीं कर सकते।
नवरात्रि के दिनों में भी अपनी मालकिन को प्याज लहसुन का सेवन करता देख मधु को काफी बुरा लगता है। यह सब देखकर भी मधु अपनी दुर्गा के प्रति भक्ति भाव और व्रत पूजा में कोई कमी नहीं आने देती।
ये पैसे रख और इसे कन्या पूजन का सारा सामान ले लियो। ठीक है मालकिन। मालकिन, क्या मुझे कुछ पैसे मिल सकते हैं? कन्या पूजन आ रही है और उसके लिए घर में बिल्कुल सामान नहीं है। पैसे क्या पेड़ पर उगते हैं जो मैं तुझे दूंगी? दस दिन बाद सैलरी मिलने वाली है, जब तक सब्र नहीं है तुझे। लेकिन मालकिन, बिना पैसों के मैं कन्या पूजन कैसे करूंगी? तुम गरीब लोग कन्या पूजन करो या मत करो, इससे दुर्गा माँ को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। वो सिर्फ अमीरों की सुनती हैं, ना कि तुम गरीबों की। अंडरस्टैंड?
घमंडी दिखाते हुए सपना मधु को कन्या पूजन के सामान के लिए पैसे देने से इनकार कर देती है, जिसके चलते मधु अपने बेटे की किताबों के लिए जमा किए गए पैसों से कन्या पूजन के लिए थोड़ा बहुत सामान ले आती है और ऐसे ही कन्या पूजन का दिन आ जाता है।
मालकिन, मैंने कन्या पूजन के व्रत पर सारा खाना बना दिया है। अब मैं अपने घर की कन्या पूजन के लिए जा रही हूँ। तू अभी घर नहीं जाएगी। मुझे ये कन्या पूजन करने में जरा भी कोई इंटरेस्ट नहीं है, इसीलिए मेरे बदले का तू ही कन्या पूजन करती हो।
सपना की बात सुन मधु कन्या पूजन के लिए नौ कन्याओं को घर ले आती है।
ये तो किन भिखारन को हमारे घर में लेकर आई है? तुझे मैंने नौ लड़कियां लाने को कहा था ना, ना कि सड़क पर घूमने वाली गरीब भिखारन। मालकिन, ऐसा मत करिए, आज कन्या पूजन है और आज के दिन किसी भी कन्या का अपमान करना यानी कि दुर्गा माता का अपमान करना होता है। कन्या अमीर हो या गरीब, उनके अंदर दुर्गा माता का वास होता है। अपना प्रवचन अपने पास रख और जाकर जल्दी से पूजा पाठ की चोचलेबाजी खत्म कर, मुझे और भी काम है।
मधु सभी नौ कन्याओं के पैर दबाती है और उन्हें बैठाने लगती है कि तभी।
रुक जा, ये गरीब लड़कियाँ इतने महँगे मैट पर नहीं बैठेंगी। स्टोर रूम में मैंने एक पुरानी चटाई रखी है तो इनके लिए वही बिछा दे।
सपना की बात सुन मधु को कन्याओं के लिए काफ़ी बुरा लगता है, लेकिन सिर्फ़ एक नौकरानी होने की वजह से वो कुछ नहीं कह पाती और स्टोर रूम से पुरानी चटाई लाकर कन्याओं को बिठा देती है और उन्हें भोजन परोसती है। वहीं सपना उन सबके सामने ऊपर सोफे पर बैठ जाती है।
मालकिन, जब कन्याएँ ज़मीन पर भोजन कर रही हूँ तो ऐसे ऊपर नहीं बैठते हैं। ये क्या कह रही है? ये कोई महारानी है जो मैं इनके लिए खड़ी रहूँ?
कन्या पूजन के दिन कन्याओं का ऐसा अपमान होता देख मधु को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो कुछ नहीं कह पाती, जिसके बाद मधु एक एक कर सभी कन्याओं के पैर छूकर उनसे आशीर्वाद लेती है।
अब आप इन सभी कन्याओं के पैर छूकर इनसे आशीर्वाद लीजिए। क्या कहा तूने? मैं इनके पैर छूकर इनसे आशीर्वाद लूँगी? छी, इनके गंदे पैरों को हाथ लगाने से कहीं मेरा मैनिक्योर वाले हाथ खराब हो गए तो?
सपना बार बार उन सभी कन्याओं का अपमान करती है, जिसके बाद मधु उन सभी कन्याओं को लेकर अपने घर आती है और अपने घर में रखी सबसे अच्छी चादर बिछाकर उन सभी को उस पर बिठाकर उन सभी को अपने हाथों से कन्या भोजन करवाती है।
हे मेरी नौ कन्याओं, मेरी इतनी हैसियत तो नहीं कि मैं तुम्हें आज के दिन कोई महँगे तोहफे दे सकूँ। मैं सिर्फ़ तुम्हें ग्यारह रुपए ही दे सकती हूँ। कोई बात नहीं, ये ग्यारह रुपए भी हम सभी के लिए बहुत ज़्यादा हैं। हमें तो बस आप लोगों का प्यार चाहिए, ना कि कोई अमीर दिखावा।
जहाँ मधु को उन कन्याओं से आशीर्वाद मिलता है, वहीं सपना को उसके किए की सजा सपना के दोनों बच्चे वीडियो गेम खेल रहे होते हैं। लेकिन अचानक उन दोनों को बहुत ज़ोर से करंट लगता है और वो दोनों बेहोश हो जाते हैं। सपना उन्हें जल्दी से हॉस्पिटल लेकर जाती है।
डॉक्टर साहब, मेरे दोनों बच्चे होश में क्यों नहीं आ रहे?
ये तो हमें अभी तक नहीं पता चला है। करंट तो मामूली था, लेकिन जब तक आपके दोनों बच्चे होश में नहीं आ जाते, तब तक हम कुछ कह नहीं सकते।
मालकिन, आप रोना बंद करिए और दुर्गा माता पर विश्वास रखिए, वो ज़रूर आपके दोनों बच्चों को ठीक कर देंगे।
सपना के दोनों बच्चों के होश में आने की प्रार्थना करने के लिए मधु दुर्गा माता के मंदिर जाती है।
उन बच्चों की माँ जैसी भी हो, लेकिन उन बच्चों का क्या कसूर दुर्गा माँ? तू तो सारे जग की माँ है, भला तू अपने बच्चों के साथ ऐसा कैसे कर सकती है? मेरी विनती स्वीकार कर और मेरी मालकिन के दोनों बच्चों को ठीक कर दे।
मधु की भक्ति और श्रद्धा से माँ दुर्गा अपनी दिव्य शक्ति से सपना के दोनों बच्चों को ठीक कर देती है, जिसके बाद मधु अस्पताल जाती है और देखती है कि दोनों बच्चे ठीक हो चुके हैं। ये सब देख मधु और सपना बहुत खुश होती हैं कि तभी वहाँ सबके सामने साक्षात माँ दुर्गा प्रकट होती हैं।
मेरी बच्ची, तुम्हारी सच्ची श्रद्धा भक्ति की वजह से आज मुझे इस धरती लोक पर आना ही पड़ा। मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ।
जीवन में इतनी सारी कठिनाइयों के आने के बावजूद भी तुम्हारा विश्वास कभी मुझ पर से नहीं उठा। मेरा आशीर्वाद सदा तुम पर, तुम्हारे बच्चों पर रहेगा और अब तुम्हें कभी भी किसी भी चीज़ की कोई परेशानी नहीं होगी।
दुर्गा माता आशीर्वाद के रूप में मधु और उसके दोनों बच्चों को ढेर सारी सोने के सिक्के, चांदी, हीरे और संपत्ति देती हैं, जिससे उनकी ज़िंदगी बिल्कुल बदल जाती है। वहीं सपना को भी अपने किए की सजा मिल चुकी थी, इसलिए और वो भी मधु से माफ़ी मांगती है और अब सपना का भी मधु की तरह दुर्गा माता पर एक अटूट विश्वास बन चुका था।